हेलो दोस्तों, हर दिन के बातें सबसे पहले हम चलते हैं अपने डैशबोर्ड पर और देखेंगे कि ओवरऑल आज हमारा ट्रेड में क्या रहा, आज हम ओवरऑल प्रॉफिट में रहे या लॉस में। इससे पहले मैं आपको कुछ बता देना चाहता हूँ, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो जैसा कि आप देख पा रहे हो कि मैंने आज टोटल दो ट्रेड लिया है, वो दोनों पुट में ट्रेड लिया है, ओके। और मैंने ट्रेड जो लिया है वो निफ्टी में लिया है, Nifty50 में। तो पहला ट्रेड मुझे प्रॉफिट हुआ है एक हज़ार एक सौ सत्तर रुपये और एक में एक सौ पचास रुपये लॉस हुआ है। ओवरऑल देखा जाए तो मुझे प्रॉफिट हुआ है एक हज़ार बीस रुपये, मतलब देखा जाए तो आज मैं एक हज़ार प्रॉफिट में हूँ। तो चलिए मैं आपको समझाना चाहता हूँ, बताना चाहता हूँ कि मैंने किस एनालिसिस पे ये दोनों ट्रेड लिया, क्यों मैं इस पुट में गया और एक अच्छा खासा पॉइंट क्यों बनाया। मैं इसके एनालिसिस आपको बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले इसके चलते हैं टेक्निकल चार्ट पे। तो ये रहा हमारा Nifty50 का टेक्निकल चार्ट। आप देख पा रहे होगे नीचे आज ये 27 डेट है, तो 27 तारीख का ये चार्ट भी है, ओके। तो देखिए आपको मैं कुछ चीज़ बताना चाहता हूँ, आपको ये शायद आपको पहले से ही पता होगा, support Resistance बनाना आपको पहले से ही आता होगा। देखिए उससे पहले मैं कुछ बता देना चाहता हूँ, आप मेरे जितने लाइंस देख रहे होंगे 1 2 3 जितने भी लाइन है वो कितने अच्छे से मार्केट फॉलो कर रहा है। बात समझ में आई? यदि आपको इस लाइन के बारे में आइडिया नहीं है तो आप ऑलरेडी मैंने इस पर एक वीडियो बना रखा है जिस वीडियो का नाम है support Resistance, आप उसको देख करके ये लाइन ड्रॉ करना आप सीख जाओगे। तो चलिए अपने मुद्दे पे चलते हैं। तो देखिए हमारा ट्रेड लेने का पुट, मैंने पहला जो पुट लिया जो मुझे 1000 इसका प्रॉफिट हुआ, मैंने पुट यहाँ पे लिया था, जो कि पूरा 20-22 पॉइंट जो भी होता है, 20 पॉइंट 18 पॉइंट जो भी मैंने कैप्चर किया, वो किस एनालिसिस पे लिया मैं आपको ये बताने वाला हूँ। देखिए जो मार्केट हमारा आज गैप, गैप डाउन खुला करीबन 19,637, मतलब 19,000 इस लाइन के पास खुला, थोड़ा सा कॉल की तरफ गया, आप जैसे कि टेल देख पा रहे हो, फिर डाउन गया, फिर उसने एक Doji Candle जैसा फॉर्मेशन किया। आप उससे पहले देखोगे यानी कि परसों यानी कि 25 तारीख को आप देखोगे तो मार्केट बहुत बढ़िया है, यहाँ पे एक सपोर्ट बना करके देख रहे होगे आप, सपोर्ट बनाकर मार्केट यहाँ से कॉल की तरफ गया था। I hope बातें समझ में आई होगी। कल आप देखोगे इस पॉइंट को 19,637 पॉइंट को भी अच्छा खासा सपोर्ट बनाया था। तो मार्केट जो हमारा ओपन हुआ था वो ओपन हुआ 19,600, तो एक बहुत अच्छा ये सपोर्ट था, राइट। तो पहला सपोर्ट मार्केट ओपन होते ही इसको तोड़ दिया, तो हम लोग पहले कैंडल पे ट्रेड नहीं लिया। हमारे पास दूसरा सपोर्ट दिख रहा था, ये बहुत अच्छा सपोर्ट जो कि 25 तारीख वाला, तो 25 तारीख वाले को मार्केट ने पहले सस्टेन किया, हम वेट करते रहे। जैसे ही मार्केट ने एक अच्छा सा सेलिंग दिखाया, देखिए ये परफेक्ट सेलिंग है क्योंकि इसमें देखिए बहुत बड़ा रेड कैंडल बना है, क्योंकि मार्केट में लगातार कंटिन्यूसली सेलिंग हुआ है और सेलर लगातार हावी होते रह गए। तो देखिए डायरेक्ट एक बार में इसने ब्रेक कर दिया। आप यदि मॉर्निंग में होंगे तो आप जरूर देखे होंगे इस चा-, इस कैंडल को कि एक बार में ही उसने मार्केट ने तोड़ा। उसके बाद आप देखोगे कि हाँ मार्केट गैप डाउन हुआ, तो मैंने इस पॉइंट पे एंट्री मारा और अच्छा खासा, क्योंकि हमारा टारगेट ये इसलिए था क्योंकि आप और जूम आउट करके देखोगे तो आपको दिख जाएगा कि यहाँ पे एक टारगेट है, करीबन सात आठ सितंबर में टारगेट है। ये देख पाओगे आप, जैसा कि ये देखिए आपको यहाँ टारगेट दिखेगा, दिख रहा है आपको। यहाँ से भी मार्केट अपने आप को मतलब रिवर्सल ले लिया था, तो इसलिए हमारा टारगेट था। तो हमेशा टारगेट से आप एक दो पॉइंट पहले निकल जाइए, क्योंकि थोड़ा सेफ गेम होता है। तो मैंने ये पॉइंट कैप्चर किया। उसके बाद देखिए कोई एनालिसिस नहीं बना, क्योंकि कॉल में डायरेक्ट एंट्री नहीं ले सकते थे, क्योंकि यहाँ पे ट्रैपिंग भी हो सकता था। हाँ, उसके बाद एक और मोमेंट बना कॉल का, जो कि मुझे ट्रेड लेना चाहिए था, मैंने ट्रेड नहीं लिया। देखिए ये जो लाइन था, फिर मार्केट जब वापस रिवर्स लेकर के जब मार्केट इस लाइन को ब्रेक किया, जिस जिस लाइन पे मार्केट ओपन हुआ था, वहाँ आपको देखना चाहिए था। यदि मार्केट रिट्रेस कर रहा है, देखिए यहाँ पे साइडवेज रहा मार्केट, साइडवेज होते होते गया, जो कि प्रीमियम यहाँ इसके बाद जब मार्केट ने कल के जहाँ क्लोजिंग किया था, जब मार्केट ने उसको टच कर दिया और उसके ऊपर जब कैंडल बनाया, तो आप थोड़ा सा पॉइंट बुक कर सकते थे। अदरवाइज बहुत कम लोगों ने या इस यहाँ कॉल की तरफ ट्रेड लिया होगा, क्योंकि ये कोई लॉजिक नहीं हो रहा था, क्योंकि लॉजिक नहीं बन रहा था। हाँ, एक स्कैल्पर जो होंगे वो छोटे से यहाँ पॉइंट लिए हुए, क्योंकि उन्हें पता है कि जब भी support यानी कि कल का जो support था उसे मार्केट जब ब्रेक किया तो कल का क्लोजिंग के पास मार्केट जाएगा, तो उन्होंने यहाँ पे पाँच से दस पॉइंट जरूर लिए होंगे, मे बी दस से ज़्यादा भी पॉइंट लिए होंगे। तो ये रहा आज आपका, आज का हमारा एनालिसिस। बातें आपको समझ में आएगी। ये सारा support Resistance का गेम है, आपको बस वेट एंड वॉच करना है और support Resistance को फॉलो करना है। फिर आप देखोगे कि जब मार्केट कल के हाई को, जैसे ये हाई रहा कल का, इस हाई को जैसे ही मार्केट तोड़ा तो थोड़ा सा और दिखा। ये सब ट्रैप ही जोन है। देखिए मार्केट कॉल, फिर पुट, कॉल पुट, इसमें ट्रैप होते हैं आदमी। क्या होता है? ट्रैप होता है। इसमें मतलब ट्रेड लेना मतलब असंभव है। हाँ, जो बिगनर्स हैं क्या करते हैं, वो मोमेंटम देखते हैं, कॉल ले लेते हैं, जो कि गलत बात है, नहीं करना चाहिए। एक दो ट्रेड ही लीजिए, जैसे कि एक ट्रेड, एक ट्रेड यहाँ ले सकते थे, दो ट्रेड, दो ट्रेड बहुत काफ़ी है। हाँ, मैं आपको ये बताना भूल गया कि मैं ये ट्रैप कहाँ हुआ। मैं ट्रैप एक्चुअली यहाँ पे हुआ, क्योंकि जब ये फॉल किया तो मुझे लगा ये फॉल अच्छा सा करने वाला है, जो कि फॉल नहीं किया। तो फिर मार्केट ने रिट्रेस करके यहाँ पे फिर वापस चला गया मार्केट, तो मैं वहाँ पे निकल गया, क्विट कर गया। तो आज का हमारा यही एनालिसिस था। अब बात करते हैं कल की। आप ये देखोगे मेरी जो लाइन है ना वो पूरा परफेक्टली मार्केट ने फॉलो भी किया है। देखिए मार्केट यहाँ भी क्लोज हुआ है, मैं ऑलरेडी लाइन ड्रॉ भी कर रखा हूँ। तो देखिए कल Nifty50 का एक्सपायरी है, तो मैं चलिए मैं कल के बारे में थोड़ा एनालिसिस बता देता हूँ आपको। तो देखिए मार्केट हमारा क्लोज हुआ है उन्नीस हज़ार सात सौ अट्ठाईस के करीब क्लोज हुआ है। तो देखिए इसके हिसाब से देखा जाए तो ये टॉप पे, ये देखिए पच्चीस तारीख को मार्केट यहाँ से फॉल हुआ है, यहाँ से फॉल हुआ है। तो देखिए हमारे पास दो सिनेरियो है। पहला सिनेरियो, यदि मार्केट उन्नीस हज़ार सात सौ उनतीस को, मतलब तीस के अराउंड समझिए, इसको यदि क्लोज करके, मतलब इसके ऊपर यदि कोई कैंडल बनाता है, सस्टेन कर जाता है, मतलब रुक जाता है और इसके ऊपर कैंडल बनाता है, तो मार्केट जो हमारा वो दो स्टेप में ऊपर जाएगा। पहला स्टेप उन्नीस हज़ार सात सौ साठ को टच करेगा, आप नोट डाउन कर सकते हो।
फिर थोड़ा सा इस बीच आपको support Resistance जैसा मतलब यहाँ पे थोड़ा मार्केट जिगजैग करेगा। उसका तो टारगेट जो होगा हमारा वो उन्नीस हज़ार सात सौ इक्यानवे तक का टारगेट होगा। ये हमारा हो गया Nifty50 का। डाउन साइड की तरफ बात करें यानी कि पुट की तरफ, तो पुट तरफ आप देखोगे हमारे पास बहुत सारे जगह है। यदि इसको फॉल करता है तो मार्केट फिर से इसको टच करेगा, फिर इसको फॉल करेगा तो इसको, मतलब हमारे पास पुट के साइड तो बहुत सारे पॉइंट हैं। पहला जो टारगेट होगा हमारा इस लाइन को यदि क्रॉस कर देता है, क्योंकि देखोगे आप यहाँ भी फॉल देखने को मिला है इस लाइन पे करीबन एक बज के तीस मिनट पे, तो फिर मार्केट यहाँ से फॉल कर सकता है, यहाँ से फॉल करके इस पॉइंट पे आ सकता है। यदि फिर वापस इस लाइन को तोड़ता है फिर से आप पुट लगा सकते हो। देखिए जब भी आप support Resistance ब्रेक करें, अब ब्रेक का पूरा पता होना चाहिए कि ब्रेक कर रहा है। आपको कैसे पता चलेगा ब्रेक हो रहा है? आपको एक रिट्रेसमेंट दिखना चाहिए। फॉर एग्जांपल जैसे मार्केट ने यहाँ पे ब्रेकआउट दिया लेकिन फॉल्स ब्रेकआउट जैसा बनाया यहाँ पे, फिर उसने सस्टेन किया, फिर आराम आराम से ऊपर गया। तो इस तरह से जब आपको लगे कि मार्केट वाकई में नीचे की तरफ मूवमेंट ले रहा है तो आपको जाना चाहिए। तो ये रहा कल का Nifty50 का एनालिसिस। I hope आपको बातें समझ में आई होगी। यदि बातें समझ में नहीं आई होगी तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। तब तक के लिए बाय।